अजी स्टूडेंट्स, आज असी अपनी ग्यार्मी क्लास दा स्टेक्शन ए, छेवां ऐसे, Let's Not Forget the Martyrs, जिसनु के वंदना सहेगल दोरा कॉंपाइल किता गया है, असी इस चैप्टर दे आज लॉंग आंसर टाइप क्वेस्चन्स दा करांगे ही, अते नाल ही इस चैप्टर दे एंड दे विच दितियां, Vocabulary Practice Exercises with Solutions डिसकस करांगे, इस चैप्टर दी सेरीज दा एह साधा चोथा वीडियो होएगा, Students, मैं तोनों दसना चाहांगा, कि मैं इस चैप्टर दी आज आलेडी तिन वीडियोज बनाके टोर्नल शेयर कर चुक्या है, ता इस चैप्टर दी पहली दे दूसरी वीडियो दे विच मैं इस चैप्टर दा comprehensive explanation आते analysis करवाया है, उमीद है कि तुसी एहे दोने वीडियोज ज़रूर देखे होंगे, जेकर तुसी एवीडियोज मिस किते हैं, ता मैं तोनों सक्रीन दे टॉप राइट कॉर्नर दे इस दे लिंक प्रवाइड कर रहे हैं, अते तुनों अपील करदा है कि तुसी एना लिंक से जाके एवीडियोज ज़रूर देखो, तांके तुनों आज दे long answer type questions पूरी तरह clear हो जान। मैं इना दो वीडियोज दे विच इस चेप्टर दे एंड दे विच आई गलॉसरी दे सारे terms भी नालो नाल एक्स्प्लेइन किते ने, ऐसे तरह स्टुडेंट्स मैं इस चेप्टर दे तीसरे वीडियो दे विच इस चेप्टर दे एंड दे विच दिते हुए ग्रैमर एक्सराइज इस सलूउशन में डिसकस केती है ने, जिना विच आपने एक्सराइज है जिस दे विच आपने suitable determiner पाना है आते इसे तरह एक्स दी तीसरी एक्सराइज है जिस दा नाम है आइडेंटिफाइदा टेंस आते मैं बहुत ही डिटेल दे विच तो अनू ह इस दा लिंक प्रवाइड कर रहे हैं हां अते उमीद करदा हां के तुसी ए वाला वीडियो भी ज़रूर देखोंगे ताके तौनू आज दिया वोकैबलरी प्रैक्टिस एक्सराइज समझन दे विच किसे तरह दी कोई दिककत ना आवे Students, आजवाली वीडियो दे विच असी अपने चेप्टर दे अंड विच दित्ते हुए जो essay टाइप कुईस्चन ने जो के B part दे विच दखाये गए ने तो अटेल ए 5 essay type questions ने आज जड़ा आपा ऐसे टाइब कोईस्चन डिसकस करांगे ओदे वीच एही पंज सारे जो तो अड़ी टेक्स्ट बुक दे, चैप्टर दे, एंड दे वीच दिते हुए ने उना दा आंसर आपा डिसकस करांगे आते नाल ही तो अड़ी चैप्टर दे, एंड दे वीच दिती हुए सेकिंड नमबर दे उपर वोकेबलरी प्रैक्टिस दियां दो एक्ससाइजी सुलूशन्स में डिसकस करांगे जिदे वीच एक पिलिंदी ब्लैंक्स वाली एक्ससाइज है आते दूसरी एक्ससाइज दे वीच सानू कुछ वर्ड देते हुए ने जिस्तों साने एजेक्टिब नाने ने उनानू डिसकस करांगे ता स्टुडेंट्स एसे चैप्टर दे एंड दे दिती हुए दूसरे नमबर दे वोकेबलरी प्रैक्टिस दियां दो एक्ससाइज असी डिसकस कर जा रहे हां जिस दे विचों पहली एक्ससाइज दे विच तो अनू कुछ वर्ड बॉक्स दे विच दे रखे हां अते उस दे निचे सेंटेंसिस दे रखे ने ते टोटल बच्चेयो 8 sentences ने आथे 8 words बॉक्स दे विच पाये होएने तबच्चेयो जड़े box दे विचे 8 words पाये होएने इस सारे words तो अड़े chapter दे विचों ही आईने उमीद है के तो नोएना दे आलड़ी meaning पता ही होंगे क्योंकि जिना ने मेरे explanation वाले वीडियोज देख रखे ने उना नुता हैं सारे words जरूर आंदे होंगे ता चलो आसी यहे exercise कर दें हाँ ता पहला sentence है जी के Major Somnath Sharma was the dash of the Paramvir Chakra ता परमवीर चकर प्रापत करन वाले पहले फोजी सी जी Major Somnath Sharma ता रेसीपियन शबद आया सी जी Major Somnath Sharma वाले पारदे विच रेसीपियन ता मतलब प्रापत करन वाला तासी यहे थे यह वर्ड सप्लाई करता सेकिन जी पाकिस्तानी डैश क्रोस दा लाइन ओफ कंट्रोल इन जम्मू एन एंटर इंडिया ता कुछ कुछ पैठ ही है Major Somnath Sharma वाले पारदे विच यह वर्ड आया सी कुछ कुछ पैठ ही है अंदर आगे सी जी रेडर्स आया सी, इंटूडर्स आया सी इन्फिल्ट्रेटर्स आया सी जिनननू रेडर्स भी किहा गया है ता ओ जम्मू कश्मीर ते कुले स्थित लाइन ओफ कंट्रोल उनने पार कर ली सी ता असी है थे कुछ पैठ ही है पामागे थे कुछ पैठ ही ही इंग्लिश हों दिया जी इन्फिल्ट्रेटर्स असी हो पाता जी थर्ड है As he could not afford to pay his fees he dashed the principal for help क्योंके ओ अपनी fees पे करन दे काबिल नहीं सी नहीं सी कर सकदा पीफीज पे अपनी इस कर के उसने मदद लई principal को अप्रोच किती ता वर्ड है जी अप्रोच टे वाड़े बोक्स दे विच शामिल है ता सियत थे अप्रोच पादेने जी 4th है जी The brave officer killed two enemy soldiers in hand-to-hand dash ता बहादर अफसर ने दो दुश्मन फोजी hand-to-hand combat दे विच मार देते दो-दो हथ जदो हुंदे ने जी बिना हथ यारां दे ता उसनों असी hand-to-hand combat कहने है ते combat वर्ड तो अडे box विच भी आया है ते है चैप्टर जो कई वरी आया है तासियत थे combat पादर फिफ्थ है जी दाइनिमी सफर लोटस अफ़ डैश एंड टुक टू देर हील्स दुश्मनानू बहुत जदा नुकसान हुया उना दे बंदे बहुत जदा मरे लोटस अफ कैजवल्टीज ता कैजवल्टीज आया जी तो अदा शुरू चीप है तासियत थे casualty पादने है एंड टुक टू देर हील्स अथे हो पजगे टुक टू देर हील्स ता फ्रेज हुंदा जी नेक्स जी इन 1962 दा चाइनिस अटेक दा इंडियन आर्मी इन डैश नंबर्स 1902 देविच चीनिया ने बहुत ज्यादा नंबर देविच पार्ती फोजते हमला किता ता करनल ता अंसिंग थापा देविचे वर्ड आया सी जदों कई वारी चीनिया ने आकरमन करिया चार वारी शायद हमला किता सी ढाती जी बार बार आईगे हो जदा तो जदा नंबर चाहे गे ता ओ ठेक वर्ड आया सी OVRWALMING तडा OVRWALMING तो डेविक वाक्स देविच है OVRWALMING दा मतलब हुंदा है वच्यो while aarti बहुत जदा मात्रा बहुत जदा गिंती देविच तास यह थे overwhelming father name सत्मा है after his great sacrifice he was dash honored with the highest military decoration अपने महान बलिदान तो बाद उसनू पौज दा सब तो बड़ा मान दिता गया मरनो प्रांथ मान दिता गया तह थे posthumously आएगा जी posthumously दा मतलब मरनो प्रांथ हुंदा है यही वर्ड चैप्टर जो कई वरी आया है last है जी he dashed the highest bravery in the fight and made the enemy run away उसने fight दे विच लड़ाई दे विच बहुत ही ज्यादा बहादरी दिखाई अते जी सनाल दुश्मन पाज गया ता displayed आएगा जी शबद displayed शबद वड़ी box दे विच शामिल है display दा मतलब दा मुझारा करना show करना ता ए आगे जी वर्ड ता साड़े सारे words sentences दे विच पूरे होगे ने उमीद है बच्चेओ के ता अनू exercise clear हो गई होगे students होना सी अपनी vocabulary practice दी दूसरी exercise वाल आंदे हा इस exercise दे left hand side ते ता अनू कुछ words देते होए ने total हे 10 words है अते right hand side ते ता अनू इस दे adjective बनानू कहा गया है तब अच्चे उसानू पहला है पता होना चाहेंदा है के adjectives होंदे कीने adjectives नूसी पंजाबी चे विशेशन कहने है इहे ओ शबद होंदेने जड़े nouns या pronouns नू qualify कर देने ओना दे बारे सानू 10 देने असी examples देनाल समझाँगे जमें सबतो पहला साथा word है poverty, poverty दा मतल होंदे है agreeby, agreeby ता एक word हो गया इसनू उसी कैसा दे है के एक noun है agreeby एक noun हो गया poverty एक noun हो गया लेकिन असी इस दा adjective बनाना है ता एदा मतल होंदे poor poor कहा जाना है घरीब बंदे नू उन असी किसे भी person देगे, poor person लगाके इस तरह उनू कर साथे हैं के person poor है, ओह बंदा घरीब है ता poor की हो गया उस person नू qualify कर रहे है उस दे बारे सानू दास रहे है ते poor उस दा adjective, ता poor poverty दा adjective हो गया दूसरा word है mercy, mercy भी noun होंदे जी, mercy दा मतल होंदे देया, लेकिन जड़ा बंदा mercy नाल पर रहा होगी यसी उस नू कहने है merciful ता ए साथा adjective हो गया mercy दा, ता ही उसी कहांगी ना के he is the merciful person, ओ person देयानाल पर रहा होगी है, merciful है ता उस person दी विशेशता होगी कि हो merciful है, ता merciful है थे विशेशन दे तो और ते use हो गया तीसरा हो गया power, power भी आसी noun कह सागदे है, power दा मतलब होंदा है शक्ती, ते इस दा adjective बढ़ेगा शक्ती शाली जिसनों असे English कहांगे, powerful ता he is the powerful person, same है एक्जामपल लेने है, he is the poor person, he is the merciful person he is the powerful person समझन दे लहीता है, सारे words की होगे जी, ए सारे adjective होगे, जड़ेके nouns तो बने है और साड़ा जड़ा word है, ए नाउन नी है it's a verb, destroy destroy दा मतलब होंदा है, तबाह करना destroy दियाँ, verb दियाँ forms भी होंदी है, destroy, destroyed destroyed, edd लगदा होदे पिछे लेकिन असी verb तो हुन adjective बनाना है, adjective होंदा है destructive destructive दा मतलब होंदा है तबाह करनवाला, हुन स्पोस करो कोई missile होवे, जड़ी destructive होवे आप आप कहांगे, it is a destructive missile missile तबाह करनवाली है missile क्वालिफाई करता हो, उस दी विशेशता दस्ती ता इस करके असी इस नो विशेशन यूज करे है, यह सदा adjective हो गया पंजमा शबाद है, जी gallantry, कई वरी ए जड़ा word है, सदे chapter चाया, actually यह सारे words ही chapter चो आया होने, जड़ी left hand side तेने, ता gallantry दा मतल होने है, बहादरी ता it's a noun, यह दा adjective वी chapter चाया होया है, ओ है gallant, ता gallant दा मतल होने है, बहादर ता इस दा विशेशन हो गया, जी gallantry दा, success वी noun होने है, जिसनो उसी पंजाबी सफलता करने है, ता successful तदा हो गया adjective सफलता योग, ता सी successful लिखता, successful mission, ए वर्ड वी तो आड़े chapter चाया है, ता ओ mission जड़ा सफल हो गया, उसनो उसी successful mission करने, mission नो qualify करता, successful ने, उस दे बारे दास्ता था successful adjective हो गया, bravery शबद ता मतल होने है, जी बहादरी, it's a noun, ए ब्रेवरी तो ता उनो एकदम बचे याद आया होना, brave, अपा कहा देने है, he's a brave person ओहो एक बहादर person है, बहादर इंसान है person दे अगे brave आ गया, person नो qualify करता हो दी विशेशता दस्ती ता है सड़ा, विशेशन हो गया जी, brave is an adjective of bravery length भी noun होंदा है length लंबाई नो कहा जानदा है question बड़ा length है, ओदा answer बड़ा length है अपा कहा देने है एकसा length है answer, ता answer दी विशेशता होगी उत्तर दी विशेशता होगी कि बहुत length है बहुत बढ़ड़ा है, इस करके answer दे अगे length है आके उसनों qualify कर रहा है, उसनों बारे दस रहा है इस करके adjective होगया prestige, prestige शबद बच्चे वो noun होगया है, prestige दा मतलब होगया है, पंजाबी च वकार जिस दी इजदत होगे prestigious शबद तो अड़े chapter च भी आया है बच्चे वो ता ए इस दा विशेशन होगया है prestigious prestigious शबद इस दा adjective होगया है वकारी, जिसनों वसी पंजाबीच कहने है जी में प्लस वन अते प्लस टू क्लासिज दे जर्नल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाये हुए हान इना वीडियोज नू देखन देली तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपक सूध लव लर्निंग तूली टाइप करो रिजल्ट वीच आई पहली साइट दे दीपक सूध दे जाके क्लिक करो ता इस तरह तुसी चैनल ते पहुंच जाओंगे जिते तुसी वीडियोज दे एक सेक्शन देखोंगे जिमें के class 12 दी playlist चोथे नमबरते हैं इसते तुसी जाके जदो फुल प्ले लिस्ट करोंगे ताथ उन्हों class 12 दीयां सारियां videos मिल जान गियां इसे तरह तुसी बाकी class 11 ओना दी playlist दी जाके सारियां videos प्रापत कर सकते हूं इसे तरह में class 11 दी ग्रैमर दीयां video list बनाई हुई है ता ओ सारियां videos ताउनों प्रापत हो जान गियां ते एक playlist English selective class 11 दी भी है ते ओस दे विच ताउनों सारियां class 11 दीयां playlist प्रापत हो जान गियां ता मैं तोनों सारे अनों अपील करदा हैं के एक वार तुसी धीपक सूद Love Learning to Lead चैनल ते जरूर विजिट करो Students अब इस chapter दा main essay type question discuss कर दे हाँ इस chapter दा main question बंदा है बच्चे वे बंदा है कि write the theme of the essay let's not forget the martyrs जिवें के असी text book दे विच दिते हुए questions बच्चे वो देखे सी ता हो total five questions ने उना चो कोई भी question ता नों exam दे भी चाह सागदा है ता मैं उना पंजा questions दे answers दियां main main जड़े points ने और इस long answer type question दे विच include किते ने उना पंजा question चो कोई भी question तोड़ी exam दे भी चाहनदा है या exam दे भी इस chapter दा theme आदा है ता तो उसी एही वला answer बच्चे वो लिख सागदे हूँ ता answer शुरू कर दे हैं जी के let's not forget the martyrs is compiled by वंदना सहगल तब अच्चे व सबतो पहला असी as usual जमें असी पहली line लिख दे हैं कि chapter दा नाम लिखना है ते नाम लिख दे हुए असी इस chapter दे जड़े capital letters हैं उना दा त्यान रखना है अथे इस chapter दा जड़ा name है उसनू single code दे विच पाना है ते ए ज़रूर ते आन रखना है कि असी इते compiled पाना है written नहीं पाना जे कर तुसी इते written पाने हो ता बच्चे व हो गलत हो जेगा विकोज ए chapter बंदना सहेगल ने नहीं लिखिया उना ने इसनू compile किता है compile ते written दे विच बच्चे व फरक होंदा है compile दा मतलब होंदा बच्चे व संग्रहीत करना कठा करके लिखना इस chapter बच्चे व बच्चे व आपनों जिनना भी text देखनों मिलदा है ओक text वंदना सहेगल ने कई जगा तो लेके एक जगा उना ने कठा किता है जिमें के मैं तो अनू chapter नो समझान दे होई दस्या सी कि उना ने काफी सारा टेक्स्ट विकिपीडिया ना दी साइट तो भी लेया है होर भी कई जगा तो उना ने लेया उना ने ये सारा मैटर कठा किता है ते एक chapter दी shape उना ने दिती है इस करके इस गल्दा खास क्या लखना है बच्चे व क्या थे तुसी compiled पाने रिटन नहीं पाना तेसे तरह वंदना सहेगल दा नाम भी बच्चे हो त्या रखना है ना दे capital letters ते small letters त्या रखना है स्टुडेंट सनुए भी पता है कि इस chapter दे विच टोटल पंज पार्ती फोजीयां दा जेकर है अपनी भादरी दे नाल दुश्मना दे चके छड़ाते ते उना ने साड़े पारत दा सब तो वड़ा वीरता पुर्सकार परमवीर मैडल प्रापत किता पहले फोजी दा जिकर है जी उना दा नाम है मेजर सोमनाथ शर्मा जी दा फर्स रिसिपियंट दा मतल हुंदा जी प्रापत करन वाला अन 3 नुवेंबर 1947, जी प्रापत करन वाला वाइल एविक्तिंग पाकिस्तानी रेडर्स फ्रॉम शिरी नगर एरपोट दूरिं दा इंडो पार्क वार ऑफ 1947-48 इन बैटगम विलेज इन दा काश्मीर वैली ता 3 नुवेंबर 1947 नुँ उनने अपनी जिन्दगी दा बलिदान दिता जी सेक्रिफाइस दा मतल हुंदा जी बलिदान देना कि में वाइल इविक्टिंग पाकिस्तानी रेडर्स इविक्ट दा मतल हुंदा है पिछे तक ना क्योंके पाकिस्तानी हमलावर आगे सी जी कित्थे है जी शिरिनगर एरपोर्ट कोले आए ते ए कदों दा समासी 1947-48 दी पारत पाकिस्तान युद्ध दा समासी ए कित्थे होई बैटगम विलेज दे विच होई कित्थे है जी है कश्मीर वैली जाए ता बच्चे ओ जदो भी तुसी वड़ी लाइन याद करनी है ता तुसी इस तरह इनों छोटे छोटे पार्ट से विच समझ के याद करो कोई भी वड़ी लाइन भी याद इसली हो जान दी है ता अनू पता है बच्चे ओस ट्रेम होया की सी के बैडगम पिंट दे कोल इना दी यूनिट तैनाथ सी जित्थे इना दे उपर सत सो रेडर्ज ने जिसनू के ट्राइबल लशकर कहा गया सी हमला करता सी एक गुलमार दी डिरेक्शन तो आया सी चारे पस्यों हे कर गे सी के दुश्मना दे नाल तै बहुत ही पारी बंबारी किती गई सी मेजर सोमना शर्मा दी फोजी टुकडी दे उपर मैं तो नू पिक्स दे विच भी दखाया सी के मॉटर बंबार्डमेंट होई सी तै काफी casualties हुई यां काफी जाना गई यां साथे फोजी आं दे वी पर उस तो किते जादा जाना गई यां हम लाव रहा दियां क्योंके इना ने डट के मुकाबला किता ता अंडर हैवी मॉटर फाइरिंग मेजर सोमना शर्मा विद इस राइट हैंड इन प्लास्टर रैन फ्रों पोस्ट तो पोस्ट फिलिंग दा मैगजीन और्ज इस कंपनी तो फाइड ब्रेवली उस युद दे दोरान जिमें के मैं ता नू दसे है के बहुत ही हैवी मॉटर फाइरिंग हो रही सी मेजर सोमना शर्मा जिना देके उस समय सजे हादे उपर प्लास्टर चड़या है सी याद करो मैं तो नू चैप्टर एक्स्प्लेन कार दे दसे है सी तब बैडगाम पिंच आन तो पहला मेजर सोमना शर्मा दा हाद जख्मी हो गया सी होकी खेलदे हूए एना नू एना ते फोज दे अफसराने केहा दिक आशी के तुसी जे नहीं जाना चान्दे यूद दे मैदान चल्टा तुसी ना जाओ परे जितर करके आईसी के अन्दे नहीं मैं अपनी फोज दी टुकडी दे नाल रहना चानना है अथे एना ने अपना मूर्चा संभाल लेया अथे उस बंबार्डमेंट दे रहान एहे एक पोस्तों दुजी पोस्ट वाल दोडे क्योंके इना ने अपने साथी फोजियां दी बंदुकां दी मैगजिन नू फिल करन दी जुम्मेवरी अपने सिर्थे लवी होई सी अथे नाल ही एहे उना नू बहादरी नाल लड़न दे लई प्रेरित वी कर रहे सी इक ता देखो बंबार्डमेंट हो रही है, हैवी फाइरिंग हो रही है, ओदे विच्चों दी है पजबज के इक पोस्तों दुजी पोस्त वाल जा रहे ने अथ जखमी है, लेकिन फेर वी एहे अपने फोजी साथियां दे मैगजिन नू फिल कर रहे ने अथे नाला नोना नू हला शेरी दे रहे ने तापा बच्चों पड़े है चैप्टर दे विच के इना दे फोजीयां को ले लाइट मशीन गन से गियां हलकियां मशीन गना सी, जदके दुझे पासे मॉटर सी गे जो के बहुती वड़े वड़े बंब गेर देने एदर एहे ओज अने सी, ते दुझमना दी फोज सत गुना सी लेकिन एक कबरा आए नी, एना ने डट के मुकाबला किता, मोर्चा संबाल लेया अथे एक बंब एना दे, एम्मुनिशन को लाके गिरिया, जिस दे करके मेजर सोमना शर्मा दी डेथ होगी लेकिन अपने प्राण त्याग दे होए वी, इना ने जो मैसेज दिता सीगा अपने हैड़कवाटर नूँ एक एहासी के दुझमन सिरफ पंजाग आजदूर ने, बहुत ज़्यादा फाइरिंग हो रही है असी इक वी इंच नहीं छड़ाँगे अपने अखीरले आदमी तक अथे अपनी अखीरली गोली तक इस दा असर ए होया, दो सो दुझमन मर गे एननी ज्यादा गिंती देविच जदो दुझमना दिया जनना गईया तो उन दा होंसला टुट गया अते ओ पिछे हट गे तां, ही वोस सक्सेस्फुल इन प्रिवेंटिंग दी फाल उफ शिरी नगर इस करके मेजर सोमना शर्मा सफल होय शिरी नगर नूँ दुझमना दे हाथ जान तो बचाउन दे वी इवेंट दा मतल होंदा बच्चेव रोकना हो शिरी नगर दुझमना दे कबजे विच नहीं गया एना दे महान बलिदान दे सद्द इस चैप्टर विच दूस्रे फोजी जी नगर ने परमवीर चकर प्रापत किता है जी उनगर दा नाम है लेफटेन चरनल तन सिंग थापा लेफटेन दा परमवीर चकर प्रापत किता पारत चाइना दा जडा युद्ध होय जी 1242 देविच उस देवी चेना ने परमविर चकर परापत किता है On 28th August 1949, the Chinese attacked his regiment near the Chushul Airport in Ladakh 8 August 1999 दिन, चिनिया ने इना दी फोजी टुकडी उपर अटाइक किता Regiment फोजी टुकडी नू कहा जन्द है एना दी फोजी टुकडी किते 83 लदाख देविच चुशिल एरपोर्ट दे कोले है जी जगा सिरिज जप वन अपा चैप्टर देविच पड़ेया ता उथे 83 जिथे ना दे हमला होया ही रिपल्स थ्री चाइनीज अटैक्स ता इना ने तिन चिन्नी हमल्यानू पिछे तक या रिपल्स दा मतल हुंदा है पिछे तक ना गिंती चे वी बहुत थोड़े सी जी चिन्निया दे पहले अटैक दे विच ही इना दा जड़ाव कम्यूनिकेशन लिंक सिगा अपने हैडक्वार्टर देना लो तबाह हो गया सी याणिके अपने हैडक्वार्टर नो कोई भी सूचना देन दे असमर्थ हो गे सी लेकिन फेर वी इना ने डटके मकाबला किता जदो पहला अटैक होया चिन्नियां दा एनने उननों पजाया दुझी वारी योह होर गिंटती चाए एननने ओवी अटैक पिछेता कदिता ता तीसरी अटैक दे विच चिन्नि अपने नाल टैंक ले आए ता टैंक दे नाल बहुत बड़ी बबार्डमेंट होई जिस करके एन हैंड-to-hand fighting उस समेंना कोले हाथविच कोई हत्यार नी सी तैना ने काफी इन्टूडर्ज नू कई intruders नू प्रूडर्स दा मतलूं दा बच्चे वो कुस पैठ हिया, ता इना ने कई कुस पैठ हिये, hand-to-hand fighting ची मारते, मतलब के इकलम कली लड़ाई हुई, हत्थां दे नाल, ते इना ने कई चिनिया नू मारेया, he was captured and taken as a prisoner of war by the enemy, परांत इना नू फडलेया गया, capture दा मतलब पकड़ लेना, अथे इना नू prisoner of war, युद्ध दे कैदी वंगू इना नू रख्या गया दुष्मना द्वारा, by the enemy, दुष्मन द्वारा, इना नू prisoner of war रख्या गया, after his release from POW camp, he resumed his military career, ता जदो अहे prisoner of war camp तो release होय, release दा मतलब जदो इना नू scamp तो मुक्त किता गया, कैद चो मुक्त किता गया, एथे POW दा मतलब है बच्चे ओ, prisoner of war, ता फेर इना ने अपना military career दुबारा तो start कर दिता, resume दा मतलब दुबारा start करना, मतलब के फेर military चे शामिल होगे, he retired as a lieutenant colonel, अला के बच्चे ओसी chapter दे विच पड़ेया है, के जदो इना नू पकड़ लेया गया सीगा, एक वारी ता इह अफवा फैल की सी, के इना दी death हो गई है, लेकिन बाद दे विच पता लगया, के एह चिनिया दे prisoner of war camp च ने, अपने चेप्टर च पड़ियाने, students, इस चेप्टर दे विच थाड़े तीसरे फोजी दा नाम है जी, हवालदार अब्दुल हमीद, जिना नू के killer of tanks दे नाम नाल भी जाने जन्द है, की गौड़ दा परमवीच चक्र दूरिंग दा इंडो पाक वार ओफ निटीन सिस्टीफाइव ता उनी सो पहंट दे विच जदो पारत पाकिस्तान दे विच कार यूद होया है, ता उस यूद दे विच जो एना ने जोहर दखाया, अपने प्रान दी बाजी लगाई, उस दे बदलेना नू परमवीच चक्र परदान किता गया। बहुत ही आदुनिक टैंक से गे, ते जिना दे बारे मुशूर सी के ना नू नश्ट करना किसे भी बम द्वारा बहुत ही मुशकल है। ता उस समय हवालदार अब्दुल हमीद खेमकन सेक्टर ते ताइनात सी, ते जदों पाकिस्तानी फोर्ज ने इना पेटरन टैंक्स दे नाल सड़े पारती हमला किता। ता हवालदार अब्दुल हमीद दिस्ट्रोइड मैनी अनिमी टैंक्स विद आन आर्सील गन माउंटे ओन इस जीप। अब्दुल हमीद दिस्ट्रोइड मतलब नश्ट किता। बंबारी किती जिस दे वजों लड़ाई दे दोरान इप बहुत ही ज्यादा जखमी होगे जिस करके ना दी मौत होगई। इननने अपनी बिल्कुल भी परवानी किती अकले ही देखू उना टैंकां दे समने तनके खड़े होगे अते टैंकां नो इननने तबाह किता। इसे करके ना नो किलर आफ टैंक्स किया जानदा है। किना नो इननने नाल दे साथ यानू कामरेड़ जा मतलब हुंदा जी साथ जड़े पोर्थ बेटैलियन दे बाकी सिपाही सी जद उना ने देख्या के साड़ा सिपाही यानी बहादरी नाल लड़ रहा है इसने अपने प्राणा दी प्रवानी किती। ता उना ने फेर पुटा पा गैलेंट फाइट एक बहुत ही बहादरी परी लड़ाई लड़ी गैलेंट दा मतलब बहादरी परी लड़ाई लड़ी पाकिस्तानिया दे खिलाव अते उना नू पिछे हटन ली मजबूर कर देता तू बीट बैग दा एनिमी एसॉल्ट दुश्मना दे हमले नू पिछे तक दित एनने बहादरी ना लड़े वीर हवालदार अब्दुल हमीद दी बहादरी देखके दुश्मना नू पिछे हटना पिया ता स्टूडेंट सटे अगले फोजी ने जी फ्लाइंग ओफिसर निर्मल जीत सिंग सेखों कि गोड़ दा परमवीर चकर फॉर हिस ब्रेवरी इन इंडो पार्क वार फ नाइटीन सेवंटी वन निसो कहतर दे विच जड़ी पारत पाकिस्तान दी लड़ाई हुई है उसदे विच उननने जो बहादरी दिखाई उसदे बदलेना नू परमवीर चकर पर दान किता गया एक उनसी जी निर्मल जीत सिंग सेखों। शिरी नगर एर बेस ते अटेक किता। उस समय ड्यूटी दे सिगे जी निर्मल जी सिंग सेखों। अंडर हैवी फायर, फ्लाइंग ओफिसर सेखों टुक ओफिस नेट एन डिस्ट्वायर टू पाकिस्तान सेबर्स। अपने एक छोटा जा लड़ाकु हवाई जहाज। चोटा लड़ाकु जहाज। अपने छोटा जा लड़ाकु जहाज नेट उड़ाया अथे दो पाकिस्तानी सेबर नू मार सुट्टेया, गिराता। सेबर दा मतलब हुंदा जी वड़ा लड़ाकु जहाज। हुं तुसी देखो बच्यों कोई बरबरी दी लड़ाई नी सी। अधर छे वड़े लड़ाकु हवाई जहाज सी। अधर निर्मल जी सिंग सेखों को ले केवल एक लड़ाकु हवाई जहाज सी। जड़ाके उना दे मुकाबले बहुत ही छोटा सी। लेकिन फेर वी एना ने अपनी अधुपुत बहदरी दा अपनी कला कु शल्ता दा मुझारा करदे हुए दो वड़े F-86 Jets नू मार गिराया। दूरिंग दा डॉग फाइट, इस एयरक्राफ्ट वाज हिट एंड ही वास किल्ड। जड़ी डॉग फाइट होई, जड़ लड़ाकु हुआइट लड़ाइट होगी लेकिन क्योंकि इना ने दो लड़ाकु हुआई जहाज पाकिस्तान दे गिरा दिते थे इस करके दा रिमेनिंग एर्क्राफ्ट रिटर्न टू पाकिस्तान विदाउट प्रैसिंग दा टैक ता बाकी बच दे जड़े चार लड़ाकू हवाई जासी ता ओहो होर अगे हमला ना कर दे होई पाकिस्तान वल वापस मुड़ गे मतलब उना दा होसला एक तरा नलपस्त हो गया क्योंके उना दे दो वड़े लड़ाकू हवाई जाहाज मार गिराए गया इसी आते उना नू वापस पाकिस्तान मुड़ ना पया ता स्टूडेंट्स चैप्टर दे भी चसी है पड़े आसी के इना दी अद्पूत बहादरी नू सलाम इना दे उपर बंब सुटन वाले पाकिस्तान दे लड़ाकू हवाई जाहाज दे पाइलेट ने भी किता सी ते उस दा नाम सी सलीम बेग मिर्जा ता जेकर कोई दुश्मन प्रेज करदा ता उथो पता लादा कि बहादरी की हुंदी है साहस की हुंदै ता स्टूडेंट्स इस चैप्टर वीच सडे पंजमेफोजी जीना दा जेकर है उना दा नाम है जी कैप्टन विक्रम बत्रा नोन अज़ दा लाइन किंग उनानू शे शा देनाल जाने जान्दा सी लाइन किंग देनाल जाने जान्दा है जी डिस्पलेड एक्जम्पलरी बेवरी दूरिंग दा कारगिल वार उफ 99 तु विन दा परम वीर्चकर उनी सोनोड इन्वे दे जड़ी कारगिल जंग होई है जी इंडिया पाकिस्तान दी ता उदे जड़ी एनाने एक बहादरी दी एक्जम्पल दी उदा आरन पेश किती है उस दे वजो इनानू परम वीर्चकर परदान किता गया असा नू बता बचे हो कैप्टन विक्रम बतरा एक आफिसर वजों पार्ती फोर्ज दे विच आये सी अते बहुत ही जल्दी अपनी काबलियत देना ले कैप्टन बन गे उस समय जदो कारगिल वार होई है ता साधिया कारगिल दिया कई चोटिया दे पाकिस्तानिया ने कभजा कर लेया सी अते पॉइंट इकवंजा सो चाली जड़ी चोटी है उसनू फेर दुबारा री कैप्चर किता री कैप्चर दा मतलब दुबारा कब दे विच लेया ता सानू पता बचे हो जड़ी ये पॉइंट इकवंजा चाली है बहुती तिखीट लान वाली चोटी सी इना दे नाल दे फोजी अते है उस तिखीट लान वाली चोटी दे उपर चड़े उपर दुश्मन मशीन गन लेके बैठा सी उना ने मशीन गन दे नाले ना दे फायर किते जिस कार के साड़े फोजीया नू बहुत ज़्यादा दिक्कत आई उपर तक पहुंचंच पर उपर पहुंचे है ते ना ने पहुंच के नाले ता दुश्मना नू मारेया ते नाले ओ मशीन गनवी कबजेच किती आ ते नाल ही इकवंजा चाली दी चोटी फते किती उपर पहुंच के ही सिंगल हैंड़ली किल्ड थ्री एनिमी शोल्जर्स इन क्लोज कॉमबैट ज़दो उपर पहुंचे चोटी ते ना ने इकल्लम कल्ले तिन दुश्मना दे फोजीया नू मारेया ते ज़दो ना ने पॉइंट इकवंजा चाली नू फते किता उस तो साड़े पारती फोजीया दे सहास एनने वद गे ते फेर एना ने बहुत सारीया चोटीया जिमें के 0.1 बंजा सो, 0.47 जंक्शन पीक अते थ्री पिंपल्स ए सारीया चोटीया नू भी एना ने रीकेप्चर किता दुबारा अपने कबजे विच किता इस चोटी नू साड़े पारत ने कबजेच कर लिया सी परंतु उस चोटी दे उपर दुबारा दुश्मन ने हमला किता अनिमी काउंटर अटेक ता ओदों की होया के ना दे एक फैलो अफसर जखमी होगे इना दे नाल दे साथी जखमी होगे उना नू बचाउंदे होए जखमी होगे अतेना ने शहीदी प्रापत किती martyrdom दा मतलब हुंद है जी शहिदी, attain दा मतलब प्रापत करना, यह बहुत ही भादर पार्थी फोजी सी एसे करके ना नू लाइन किंग किया जन्द है यह बच्चे मा नू चैप्टर वीच एक पिक दिखांदे हुए दस्या सी के इना ते एक बहुत ही वदिया बॉलिवूड मुवी बनी है शीर्षया जो के इसे साल रिलीज होई है ति मैं तानू सारे नू अपील भी गिती जी जी हो सक्या था, एद्दानिया मुवीज जरूर सानू देखनी है चाहिए दियाने ता उमीद है students के तानू सारा ऐसे टाइप questions समझ आ गया होवेगा जेकर फिर भी तानू इस question देविच कोई doubt है कोई question है ता तुसी मैंनू comment section देविच पुछ सकदेओ वीडियो दे end दे विच मैं तानू सक्रीम दे उपर इस chapter नाल बनाईया हुए है बाकी सारी वीडियो दे link प्रवाइड कर रहे है हाँ जेकर तो आड़ी कोई वीडियो रहेंदी है ता उस link दे जाके तुसी देख सकदेओ next आप किसे नवे chapter नो लेके मिलांगे जी तनवाद